तो प्रदानमंतरी किसान सम्मान निधी ओजना को लेकर इस वीडियो में आपको एक अच्छी खबर देने वाला हूँ आप सभी किसान बाई चानते हैं पीम किसानी ओजना की किस्त मिलने से पहले किसानों के स्टेटिस में वेसिए वेटिंग फोर अपरूल उसके बाद आरप्टि साइन बाई स्टेट उसके बाद पैमिंट प्रूसेज headphones उसके बाद 2000 रुपे मिलते हैं तो अभी बहुत से किसानों के Waiting for April by State का आया है अपडेट तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कौन से कौन से किसानों के है और क्या ये अगली किस्त के स्टेटिस में है जो अभी आगे मिलने वाली है यानि पंदरवी किस्त के स्टेटिस में है या फिर कोई और स्टेटि सकते हैं सिर्फ रजिस्टेशन नंबर के माद्यम से और अब यहाँ पर मैं रजिस्टेशन नंबर दर्ज कर लेता हूँ इस किसान का जिसके स्टेटिस में Waiting for April by State का अपडेट आया है इस वीडियो को देखकर बहुत से किसानों के लिए खुस कबरी है क्योंकि वो इंतजार कर रहे थे कि हमारा पेसा नहीं मिल रहा हमारा स्टेटिस अफडेट नहीं हो रहा लेकिन अब उनके लिए अच्छी खबर है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस किसान के स्टेटिस में Waiting for April by State का अपडेट आ चुका है लेकिन इसका एफ्ट यो प्रसीड अभी तक नो है और यह कौन सा इंस्टोल्मेंट आप देख लिए इसका पहला इंस्टोल्मेंट है यानि जिन भी किसानों ने PM किसानी उजना में नए आवेदन किया था तो उनके स्टेटिस में Waiting for April by State का अपडेट जरूर आ गया होगा लेकिन यह फंड ओर जब तक जारी नहीं होगा तब एकिस्ट मिलने समय यानि यह ओडर मिलते हैं क्यों कि यह ओडर मिलता है और साथ में यह बी प्रोशेस कंप्लीट होना चाहिए दुनों प्रोशेस कंप्लीट होने पर एकिस्ट मिलती है लेकिन ये जो waiting for approval है ये कभी कबार है वो direct RFT भी आ जाता है कभी कबार है वो direct payment process भी आ जाता है लेकिन ये जो after your procedure यानि funded transfer order है वो procedure yes होने के बाद ही है वो ये सबी काम करते हैं और 2000 रुपे खाते में है वो किस्त आ जाती है अब बात करते हैं ये सबी के status में आया है या पर कुछ किसानों की तो मैं आपको बता दूँ ये सिर्फ नए किसानों के status में आया है जिनका फॉरम बहुत दिन पहले बरा गया था और किसान बे सबरे से इंतजार कर रहे थे उनके status में इस तरह का update आया है और उसके बाद ये apt procedure होगा उसके बाद ये वेटिंग से और अरप्टी होगा और अरप्टी से payment प्रोसेड होगा इसके 2000 रुपे आ जाएंगे लेकिन ये नहीं है कि किस तारीक आईगे ये कभी भी आज सकते है इसकी कोई fix date नहीं है आप comment में पूछते होगे तारीक बताए कब पेसा आएगा तारीक कोई नहीं होती है तारीक सिर्फ वही की होती है जब परदानमंत्रे जी बटन दबाकर जारी करते हैं ये वो पेसा ह जो कभी भी बीच में मिल सकता है इसकी कोई भी तारीक नहीं होती है और इस किसान की registration की बात करें तो आप देख सकते हैं 5.1.2021 का registration है यानि पूरे अभी तेड़ साल होने को है तो अभी तक इसका कोई भी update नहीं था लेकिन अब update आया है आपका हो सकते है बाद का आविदन हो या फिर कुछ किसाने से जिनका ओर भी पहले गाविदन है तो आपके स्टेटिस में इस तरह का update जरूर आया होगा ये वीडियो हर उस किसान के साथ सेर कीज़ेगा जो बेस बरिश इंदजार कर रहा था स्टेटिस में update होनेगा धन्यवाद किसान मित्रों